राधे कृष्ण भक्तों, आइए जानते हैं
31 जुलाई 2023 दिन सोमवार
को जन्मे बच्चे का नाम, राशि, नक्षत्र, तिथि, योग, पक्ष, राशिफल, गंडमूल दोष है या नहीं, उसके बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते
अगर आपके बच्चे का जन्म 31 जुलाई को सुबह 12 बजे से सुबह दो बज के छप्पन मिनट के बीच हुआ है तो बच्चे का जन्म नक्षत्र होगा पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, पहला चरण, राशि होगी धनु, नाम का पहला अक्षर भू, पाया होगा ताम्र। अगर आपके बच्चे का जन्म 31 जुलाई को सुबह दो बज के सत्तावन मिनट से सुबह आठ बज के उन्नीस मिनट के बीच हुआ है तो बच्चे का जन्म नक्षत्र होगा पूर्वा आषाढ़ा नक्षत्र, दूसरा चरण, राशि होगी धनु, नाम का पहला अक्षर धा, पाया होगा ताम्र। अगर आपके बच्चे का जन्म 31 जुलाई को सुबह आठ बज के बीस मिनट से दोपहर एक बज के उनतालीस मिनट के बीच हुआ है तो बच्चे का जन्म नक्षत्र होगा पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, तीसरा चरण, राशि होगी धनु, नाम का पहला अक्षर फा, पाया होगा ताम्र। अगर आपके बच्चे का जन्म 31 जुलाई को दोपहर एक बज के चालीस मिनट से शाम को छः बज के अट्ठावन मिनट के बीच हुआ है तो बच्चे का जन्म नक्षत्र होगा पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, चौथा चरण, राशि होगी धनु, नाम का पहला अक्षर ढा, पाया होगा ताम्र। अगर आपके बच्चे का जन्म 31 जुलाई को शाम को छः बज के उनसठ मिनट से एक अगस्त की सुबह बारह बज के सोलह मिनट के बीच हुआ है तो बच्चे का जन्म नक्षत्र होगा उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, पहला चरण, राशि होगी धनु, नाम का पहला अक्षर भे, पाया होगा ताम्र। 31 जुलाई को पैदा होने वाले बच्चों में गंडमूल दोष नहीं होगा, पक्ष रहेगा शुक्ल पक्ष, तिथि रहेगी त्रयोदशी सुबह सात बज के छब्बीस मिनट तक, उसके उपरांत चतुर्दशी लग रही है एक अगस्त की सुबह तीन बज के इक्यावन मिनट तक, उसके उपरांत पूर्णिमा योग रहेगा विस्कम दोपहर ग्यारह बज के पाँच मिनट तक, उसके उपरांत प्रीति योग लग रहा है। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।